madhyapradesh विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने विधानसभा में हुए हंगामे को लेकर कहा, विधानसभा कोई शमशान घाट नहीं है जहां जाकर सब चुप रहेंगे, लेकिन हमारा काम है, हम विधानसभा को बाजार नहीं बनने देंगे। विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने कहा, ऐसा नहीं है कि विधानसभा में सिर्फ हंगामा ही हुआ है। विधानसभा में लोकसभा की तुलना में हंगामा कम और काम ज्यादा हुआ है। लोकसभा में सिर्फ 40 घंटे काम हुआ है, लेकिन विधानसभा में 18 दिन काम हुआ है। विधानसभा अध्यक्ष ने हंगामे को लेकर कहा कि विधानसभा कोई शमशान घाट नहीं है कि यहाँ आकर सब चुप रहेंगे और जैसे शमशान घाट में मुर्दों को जलते हुए देखते हैं वैसे देखते रहेंगे। विधानसभा में विधायक चुनकर आते हैं, इसलिए वो अपनी समस्याओं को उठाते हैं। हमारा काम यह है कि विधानसभा बाजार ना बन पाए।
अभी लोकसभा देखी ना, साथ साथ चल रही थी ना, तो लोकसभा में केवल 40 घंटे काम हुआ, हमने तो 18 दिन काम करके बता दिया, 11 दिन काम करके बता दिया और फुल टाइम काम किया, 9 बजे रात तक काम किया, लंच ब्रेक खत्म करके काम किया, तो हमारे यहाँ तो ज्यादा हुआ। और हंगामा ये तो चलेगा भाई, विधानसभा कोई ऐसा मत समझना कि विधानसभा कोई शमशान घाट थोड़ी है कि जा करके सब चुप बैठे रहेंगे, केवल उसको जलते हुए देख रहेंगे, ऐसा नहीं है। वहां पर वह हमारे विधायक चुन के जाते, अपनी समस्याओं को उठाते। हमारा काम ये है कि उसको बाजार भी नहीं बनने दें।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।